वैसे तो sports में कई बड़ी बड़ी कहानिया होती हैं कई inspirational कहानी होती हैं और ऐसी एक कहानी को लेकर हम आपके साथ जुड़े हैं आज उमीद करता हूं कि ये कहानी आपको पसंद आएगी क्योंकि जिनके बारे में आज हम बात करने वाले हैं फुटबॉल की दुनिया के एक बड़े खिलाडी के तौर पर जाने लगे हैं उनका नाम है एंगोलो कांटे एंगोलो कांटे की कहानी के बारे में आज हम आप से बात करेंगे कहां से उनकी शुरुवात हुई और कहां से उनोंने फुटबॉल के अपने करियर को शुरू किया इसके बारे में बताएंगे 1980 में एंगोलो कांटे के माता पिता आते हैं वेस्ट आफ्रिकन कंट्री माली से माइग्रेट होकर फ्रांस फ्रांस में 1980 में वो लोग आते हैं और पैरिस जो है पैरिस के सबर्ब इलाका जो होता है रूई मालमिसों वहाँ पर उनोंने अपना घर बनाया छोटा सा 29 मार्च 1999 में एंगोलो कांटे का जन्म हुआ उसी रूई मैलमिसों एरिया में जो एक सबर्ब कहलाता है पैरिस का और चार भाई भेनों में सबसे बड़े होने के कारण एंगोलो कांटे पर काफी जिम्मेदारियां भी थी क्योंकि कम उम्र में उन्होंने अपने पिता को भी खो दिया जो कि कच्रा बीनने का काम करते थे और वही चीज एंगोलो कांटे ने भी फिर शुरू की क्योंकि बड़ा परिवार था उनकी माता जो हैं वो क्लीनर का काम करती थी उसी सबर्ब एरिया में उसी छोटे से इलाके में क्योंकि वो खासकर माइगरिंट्स का इलाका कहलाया जाता था जहां पर एंगोलो कांटे का जन्म हुआ रूई मैलमिसों एंगोलो कांटे ने भी कच्रा बीनने से ही अपनी जिन्दगी की शुरुवात की वो लंबी दूरी तै करते थे लंबे दुर-दूर किलो्मीटर तक जाते थे ऐसे चीज़ों को उठाते थे ताकि वो री साइकल हो सके और कई री साइकल फैक्टरीज को वो ताकि वो चीज़ें लाकर दे सकें और जिससे उन्हें पैसे मिल सकें उनकी कोशिश तो यही रहती थी बच्पन में की अपने परिवार को किस तरह और कितनी अच्छी से पाला जा सके लेकिन जितनी जल्दी उन्हें ये चीज़ें पता चल गई थी उनके सामने उनकी जो जिन्दगी की लकीर थी वो भी कठिन होते जारी थी साथ साल की उम्र हो चली थी एंगोलो कांते की और वक्त था उन्निस से उन्ठानबे का उन्निस से उन्ठानबे का वक्त फ्रांस के लिए बहुत खास था क्योंकि ये वल्ल कप का दौर था फ्रांस के लिए जो वल्ल कप ने जीता भी था और कई ऐसी भी चीज़ें एंगोलोक आंते ने सोची थी जिससे कि वो परिवार को अपनी और मदद कर सकें तो जब वर्लकप शुरू हुआ फ्रांस का तो स्टेडियम के बाहर एंगोलोक आंते बैठने लगे स्टेडियम के बाहर घूमने लगे ड्रांस के अंदर जो कच्रे होते थे उन्हें ही खटा करने लगे और होटलों में जो लोग रुकने आये थे जो खिलाडी रुकने आये थे होटलों के बाहर जो कच्रा पड़ा रहता है वो बीनने लगे वो और इस से जो उन्हें पैसों की मदद थी, जो पैसे वो कमाते थे वो अपने लिए बचाते थे और वही अपने घर में अस्तमाल भी करते थे अपने छोटे भाई भेनों के लिए और अपनी मा से भी वो पैसे शेयर करते थे लेकिन जब आठ साल की उम्र हो चली और वल्लकप के दोरान एंगोलो कांते को एक चीज सुनाई पड़ी कुछ ऐसे बड़े खिलाडियों का नाम उनके कानों तक गुंजा जो माइगरेंट्स थे वो ऐसे प्लेयर्स से जिन्होंने फ्रांस को वल्लकप जिताया था और 1998 का समय जो है वो फ्रांस का एक नया इतिहास था नया चैप्टर था पूरी दुनिया के सामने क्योंकि कुछ ऐसे खिलाडी थे जो माइगरेंट्स के तोर पर फ्रांस आये थे और फ्रांस को ट्रॉफी जिताने में मदद की थी अगर नाम लिया जाए तो जिने दिन जिदान है उसमें तियरी आनरी है उसमें निकलस अनेलका हैं पैटरिक वियरा हैं ये बड़े बड़े खिलाडी जो दिगज रहे हैं अपने देश के और दुनिया में फुटबालिंग जिमें इनका नाम गूंजा जाता है ये भी माइ अगरे जो हैं फ्रांस आरहे थे और फ्रांस की फुटबाल में अफ्रिकन माइगरेंट्स प्लेयर्स का बहुत बड़ा रोल भी होने लगा था धीरे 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 आठ साल में अगोलो कांते ने एक अपने कलब को चूस किया क्योंकि वर्ल्ड कॉप के बाद में कई ऐसी चो कलब को चूस किया जेस सिरेंग के अपन नाम था उनका जे एस सिरेन तो इस कलब से शुरुवात हुई एंगोलो कांते के फुटबॉलिंग करियर की जब उन्होंने फुटबॉल कलब जॉइन किया और जॉइन करते ही बाकी जो कोच थे और बाकी जो बच्चे उनके साथ में खेले थे उनसे वो बहुत जादा कमजोर दिखते थे जाहिर से बात है कि खाने को खाना नहीं होता था पीने के लिए पानी नहीं रहता था अच्छी डाइट नहीं रहती थी अच्छा फूड नहीं था उनके पास में तो लेकिन एक चीसी कि वो शुरुवात से ही महनती बहुत जादा थे और फुटबॉल में ही उन करते थे वो प्राइविटली करते थे कोई इन्हें सिखाता नहीं था अकेले में जाके यह चीज दोराते थे बार बार दोराते थे दिन में कई बार दोराते थे सिर्फ टैकल करना है और एक बॉल को एक छोड से दूसरे छोड तक लेके जाना है और अच्छा प्रदर्शन क बॉक्स खेलना है ये चीज एंगोलो कांते को समझ में आगे कि प्राइविटली और मैं इस चीज को जितना अच्छी तरीके से कर सकूंगा आगे ये मेरे लिए उतनी ही कारगर साबित होगी तो आट साल के बाद में जब इनोंने अपना करिया शुरू किया और उमर हो चली जब 3-4 साल और आगे बढ़े 12 साल के आसबस जब इनकी उमर हो चली तो ये अंडर 16 के लड़कों के साथ में मैच खेलते थे तो वहाँ पर अंडर 16 के लड़के इन्हें जब कहते थे कि अभी आप हमारी लीग में खेलने के लिए काबिल नहीं बने हैं और यहाँ पर बड़े बड़े लड़के हैं आप नहीं खेल सकेंगे तो एक दौरान एक मैच में ऐसा ही वाक्या हुआ एंगोलो कांते के साथ में 90 मिनट का मैच तो उन्होंने पूरा खेला लेकिन उसमें आधे घंटे के अंदर उन्होंने उन लड़कों को दिखा दिया कि उनसे बचना बहुत मुश्किल है कोई भी खिलाडी, कोई भी सीनियर खिलाडी उनसे बॉल आगे तक नहीं ले जा सकता था उनका टैकल इतना जादा अच्छा हो चला था 12 साल के उमर में कि वो अंडर 16 के लड़कों को बहुत आसानी से रोक सकते थे और रोके भी थे उस मैच में तो यहां से फिर जब कोच की निगाहें उन पर पढ़ी उनके क्लब के कोच की निगाहें जब उन पर पढ़ी तो फिर उनने एक और काम दिया गया उन बच्चों को सिखाते तो पैसे एंगोलो कांते ने ऐसे धीरे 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 जोड़ना शुरू किया और उसके बाद जब लगातार वो कई साल अपने बॉई हूट कलब से खेले उसके बाद फ्रांस में ही उन्होंने बॉलोने कलब को जॉइन किया 2010 का समय आ चुका था 2010 से 2012 दो साल बॉलोने से एंगोलो कांते ने मैच खेले का अपनी टीम को कई बड़े-बड़े मैच जिता है और तब दुनिया में तब फ्रांस में खासकर फ्रांस में एक चीज़ लोग जानने लगे थे कि एक प्लेयर ऐसा आ रहा है जो डिस्टेंस बहुत जल्दी कवर करता है और बॉक्स टू-बॉक्स खेलने का दमदार खिलाडी है जिसका टैकल बहुत ज़्यादा असरदार है बहुत ज़्यादा तकड़ा है यहां से एंगोलो कांते का सफर शुरू होता है और सफर जाता है इंग्लेंड जब Leicester City की निगाहें उन पर पड़ती है और Leicester City एनगोलो कांटे से करार करता है agreement करता है कि आप हमारे क्लब से खेलिए एनगोलो कांटे ने Leicester के साथ क्लब साइनिंग की और 2015 और 2016 का जो Premier League टाइटल है वो Leicester City के साथ एनगोलो कांटे नी जीता कई बड़े बड़े माच जिताए कई माच में एहम भूमिका निगभाई एंगो लोकांते ने उसके बाद चेल्सी की निगाहें उन पर पढ़नी शुरू हुई क्योंकि छोटी उम्र में जब वो लीग टॉर्नमेंट खेलते थे अपने छोटे कलब से तब कई बड़े कलब जो है उन पर नजर नहीं जाती थी क्योंकि उनकी कद काटी छोटी थी उनका बोडी फिजिक बहुत कमजोर था तो सबको यही लगता था कि यह खिलाडी नहीं खेल सकता लेकिन अब वो खिलाडी आ चुका था चेल्सी और चेल्सी शामिल होने के तुरंट बाद 2016 में जब वो चेल्सी जोइन किये उन्होंने फिर से वहाँ पर प्रेमियर लीग टाइटल जीता और लगातार इन दोनों सालों में प्रेमियर लीग टीम ओफ दा इयर में इन गोलो कांते चुने गए यह उनके लिए एक बहुत बड़ी उपलब्दी थी एक समय जब वो देखते थे 1998 का जब वो कच्रा बीनते थे और यहाँ जब वो प्रेमियर लीग टीम ओफ दा इयर में चुने जाते हैं समय आता है 2018 का वोल्ल कप का दौरान वोल्ल कप का समय रशिया में जो खेला गया था इग्जैक्ली 20 साल बाद 1998 में जो बंदा और जो बच्चा ग्राउंड के बाहर स्टेडियम के बाहर खच्रे बीनता है आज वो उसी टीम का सबसे महत्वपून प्लेयर बनता है 2018 में फ्रांस का और 2018 में फ्रांस से वो अपना फुटबॉल वर्ल कप खेलने की तैयारी शुरू करते हैं 2018 में फुटबॉल वर्ल कप फ्रांस ने जीता एंगोलो कांते ने फिर से एक एहम भूमी का निभाई इसमें और जब ट्रॉफी सेलिबरेट कर रहे थे प्लेयर्स तो एंगोलो कांते साइड में खड़े देख रहे थे तब ओलिवियर जिरू ने उनको आके कहा कि ये ट्रॉफी हम सबने मिलकर जीती है आपने भी मिलकर जीती है इस पे आपका भी उतना ही हक है जितना बाकी खिलाडियों का है तो उन्हें आगे बुलाया गया ट्रॉफी उठाने के लिए ट्रॉफी सेलिबरेट करने के लिए तो दो कतारों पे जब प्लेयर्स की लाइन लगी तो एंगो लोग आनते अकेले बीच से आते हुए ट्रॉफी उठाते हैं सेलिब्रेट करते हैं ट्रॉफी को चूमते हैं और वापस वो दूसरे ही खिलाडियों को दे देते हैं बड़ी सादगी से क्योंकि बचपन से हार्ड वर्क उन्होंने बहुत जादा सीखा था और जिस हुमिलिटी से वो आगे बढ़ते चले हैं उसी हुमिलिटी से वो चीजों को आगे भी देखते हुए आ रहे हैं 2018 में फ्रांस के साथ उन्होंने वर्ल्ड कप जीता कई बड़े-बड़े प्लेयर्स के साथ में उन्होंने मैच खेले लेकिन सबकी धीरे-धीरे पसंद बनने लगे एंगोलो कांते अब वक्त हो चला है 2021 में और यूरो आने वाला है यूरो के लिए भी एंगोलो कांते आगे अपनी दाविदारी पेश कर रहे हैं और इस साल बैलन डॉर के लिए दौर में भी शामिल है एंगोलो कांते तो ये कहानी थी एंगोलो कांते की शुरुवात से लेकर अब तक की क्योंकि अभी तक जो उनका कारणामा था वो तो इतिहास के पन्नों में लिखा जा चुका है और आने वाले समय में भी एंगोलो कांते एक बड़े फुटबॉल के नाम की तरह ही जाने जाएंगे जैसा काम उन्होंने किया है जिस जगह से वो आए हैं और जिस मुकाम तक वो अभी तक पहुँच चुके हैं उसको देखते हुए उमीद करता हूँ आपको ये कहानी एंगोलो कांते की पसंद आई होगी एक छोटी सी कहानी हमने सोची थी कि आपके सामने रखी जाए लेकिन इसके अलावा और भी ऐसी कहानी आऊंगी दूसरे खेलों से जो आपके सामने हम लाएंगे कई स्पोर्ट्स परसें की कहानी होगी जो कठिन दौर से आगे बड़े हैं और अब उपर उचाई पर विराजमान हैं अपने खेल को लेकर अपनी हार्ड वक को लेकर उमीद करते हैं कि आपको ये स्टोरी पसंद आई होगी एंगोलो कांते के लिए स्पोर्ट्स अको लाइक कीजै वीडियो को शेर कीजै और नोटिकेशन की बेल जरूर दबाईए ताकि सारे सारे आपको नोटिकेशन टाइम टू टाइम मिलते रहें पोट्स से जुड़ी किसी भी अपडेट कीए स्पोट्स तक को सबस्क्राइब करें और हमारे फेस्बुक और इंस्सेग्राम पेज को भी जरूर पॉलो करें